ना बता देता हूँ इसको कैसे करेंगे। देखो क्या करेंगे, ये ये क्या लिखा है, log x to the base a define only if, कब डिफाइन होता है ये?
कंडीशन है वो तीन।
ये जिसका log ले रहे हो वो पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब x greater than zero और बेस जीरो से बड़ा और बेस की वैल्यू वन चाहिए।
Not equal.
<coughs> मतलब ये तीन सिचुएशन है। तो यहाँ पे क्या करेंगे बताओ, सबसे पहले कि two x two x minus one should greater than zero होना चाहिए।
हाँ, तो x should be greater than half.
इसका क्या, x greater than half हो जाएगा, सही है, x greater than Half होगा, पहला कंडीशन हो गया।
Yes.
अच्छा दूसरा कंडीशन क्या है कि x square जो बेस है, base should be greater than zero होना चाहिए। तो ये तो हमेशा ट्रू होता है, हमेशा ट्रू होगा कि नहीं होगा? मतलब कब
हाँ,
हाँ सर।
प्रॉब्लम,
अगर पॉजिटिव हो तो।
अरे पॉजिटिव नहीं, x belongs to all real,
हाँ,
बस एक जगह प्रॉब्लम है।
यस। अगर ऊपर नेगेटिव लिया तो फिर वो लॉग नहीं आएगा।
नहीं नहीं, अरे मैं सिर्फ इसको सॉल्व करने की बात कर रहा हूँ। X square greater than zero क्या हमेशा जीरो से बड़ा होता है?
Yes sir.
Revati क्या जीरो से बड़ा होता है?
जीरो को छोड़कर।
पक्का?
If x not equal to
हाँ sir.
यदि मैं बोल रहा हूँ कि x zero put कर दूं, x को जीरो पुट कर दूं, तो क्या ये जीरो ग्रेटर देन जीरो होगा?
नहीं,
ये तो फॉल्स है ना।
पर हम ग्रेटर देन जीरो बोल रहे हैं ना, तो जीरो कंसिडर नहीं होगा।
अरे क्यों नहीं, अरे हमें बताना है कि ये कब पॉसिबल है, x square greater than zero किन x के लिए ट्रू है?
ट्रू है सर ये।
हमेशा
हाँ,
जीरो अगर x zero हुआ तो नहीं होगा।
रियल नंबर है।
जीरो को छोड़ के सब x के लिए ट्रू है, तो माइनस जीरो करना है।
पर सर पर हम x square is greater than zero ही बोल रहे हैं ना।
एक्स स्क्वायर हमेशा ग्रेटर देन जीरो होता है, x की कोई भी वैल्यू पुट कर दो सिवाय जीरो के।
ठीक है।
हम्म।
हमें ये नहीं बोलते, हम ये बोलते हैं कि x square greater than और equal to zero for all x belongs to real, ये बोला जाता है। X की कोई भी वैल्यू पुट करो ये हमेशा जीरो या उससे बड़ी आएगी, ये सिचुएशन है। तो ये हटा देते हैं, अभी इसकी जरूरत नहीं है। तो क्या ये सेकंड कंडीशन समझ आई?
हाँ sir.
अच्छा, तीसरी कंडीशन क्या होगी?
हाँ sir.
तीसरी कंडीशन कहता है कि बेस जो है वन नहीं होना चाहिए, तो x square should not to be equal to one. तो इसका मतलब है कि x को क्या नहीं होना चाहिए, plus minus plus minus one, दोनों ही सिचुएशन नहीं होनी चाहिए।
X not equal one one one
अब ऐसा x जो तीनों को फॉलो कर रहा है, तो बताओ वो x कौन से होंगे? इन तीनों का इंटरसेक्शन लेंगे तो क्या मिलेगा? x belongs to, जल्दी से सोच के बताओ।
X is greater than half.
Hmm, x is greater than half, one by two से बड़ा,
greater than हाँ और not equal to
से infinite तक जाएगा। कुछ और भी इसमें लिखा जाएगा बताओ?
minus plus minus plus one
Minus
minus
Plus one.
Minus
one.
plus one.
Only एक ही नंबर हटाया जाएगा क्योंकि वन इसमें इंक्लूडेड है, तो वो हटाना है, बस यही आंसर है।
हाँ हाँ
हम्म
कितनी बात समझ आई?
हाँ सर।
पक्का?
हाँ सर।
Yes sir.
एक और क्वेश्चन लिखो, राइट, बिल्कुल सिमिलर नेचर का।
सर आप एक सेकंड ऊपर जा सकते हो।
यस,
ठीक है।
है ना। अच्छा, एक और क्वेश्चन बिल्कुल सिमिलर नेचर का लिखो जल्दी से फटाफट। Find the set of values of set of values of x for which for which log of three minus two x to the base four x plus five define. क्या मिला बताओ, क्या सॉल्यूशन मिला आपको?
हाँ, open bracket minus five by four comma three by two open bracket he.
Minus five by four comma three by two open bracket
हाँ और हाँ और माइनस वन पूरा।
minus.
Minus one.
Okay, चलो let me check, ये आपका सॉल्यूशन आया है बट
मेरा भी वही आया।
ओके, तो मुझे लगता है सही आ रहा होगा, है ना। पहली कंडीशन क्या लगाएंगे बताओ?
Sir minus minus one आ रहा है।
Minus of minus one, हाँ मेरा भी ये आया।
हाँ
हाँ।
माइनस ऑफ माइनस वन है, चलो देख लेते हैं क्या आएगा।
हाँ।
पहली कंडीशन क्या लगेगी कि भाई थ्री माइनस टू एक्स कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव। पॉजिटिव नंबर का ही लॉग डिफाइन होता है, तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, क्या two x less than three, क्या x less than three by two आ जाएगा।
X smaller than three. Yes sir.
Hmm.
ये पहली कंडीशन मिल गई हमें कि जो x है वो थ्री बाई टू से छोटा है। दूसरा बता रहा है कि भाई जो बेस है, बेस भी पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब फोर एक्स प्लस फाइव की वैल्यू भी पॉजिटिव आनी चाहिए। तो ये बोल रहा है कि x should greater than minus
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 five,
five by
Five by four.
ये दूसरी कंडीशन हो गई है। और तीसरी कंडीशन बोल रहा है कि बेस को वन के इक्वल नहीं होना चाहिए, base should not to be equal to one, मतलब four x plus five not equal to one होना चाहिए, बेस जो है इसके इक्वल नहीं होना चाहिए। तो x
X should not be equal to minus.
not equal to minus one, मतलब माइनस वन नहीं।
Sir मुझे एक डाउट था
हाँ बोलो।
सर, वो फर्स्ट कंडीशन में three x three minus two x is greater than zero है ना, तो हम जब थ्री उस साइड लेते हैं तो वो माइनस थ्री हो जाता है, और और फिर माइनस टू भी नीचे लाया तो फिर वो माइनस माइनस कैंसिल हो जाता है, तो फिर x is greater than three upon two हो जाएगा ना।
हाँ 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 हाँ, नहीं नहीं समझ आ गया तुम्हारी कंडीशन मुझे। तो कुछ यहाँ पे तुम्हारे जैसे ये देखो ध्यान से, जैसे सेवन ग्रेटर देन फाइव है, ट्रू
Two by हाँ,
हाँ
है ना? अब यदि मैं माइनस से मल्टीप्लाई कर दूं, माइनस सेवन और माइनस फाइव,
वो स्विच हो जाएगा
हाँ, वो चेंज हो जाएगा।
उल्टा हो जाएगा।
इनइक्वालिटी।
इनइक्वालिटी बदल जाती है, समझ आए क्या?
हाँ समझ गई। हाँ
तो मैंने वो माइनस से खिलवाड़ी नहीं किया, मैं बस इसको इधर ले गया इस साइड, तो क्या मिला बताओ, ये three greater than two x, और इसी को इस तरह से लिख सकते हैं two x less than three,
अच्छा ठीक है, ठीक है।
सही है, two x less than three है तो x less than three by two हो गया। क्या इतनी बात समझ आई
हम्म।
हाँ।
है ना? अब
सो वो x not equal to minus one कहाँ से आया?
बताओ कौन बताएगा माइनस वन कहाँ से आ गया? देखो इसको उधर ले जाएंगे तो क्या मिलेगा, four x not equal to minus four आएगा ना, one minus five,
okay ठीक है, समझ आया।
x not equal to minus one हो जाएगा। अब इन तीनों का, इन तीनों सिचुएशन का इंटरसेक्शन लेना है, तो इंटरसेक्शन कितना मिलेगा, कोई बताएगा मुझे? x belong करेगा कहाँ से कहाँ तक, या फिर नंबर लाइन पे आप प्लॉट कर लीजिए। याद करो नंबर लाइन पे प्लॉट करना सिखाया था तुम्हें कि कैसे करते हैं। पहला पॉइंट आप लिख लीजिए थ्री बाई टू, थ्री बाई टू से कम आ रहा है ऐसा
हम्म।
पहला। दूसरा है, दूसरा लिखोगे minus five by four, minus five by four, minus five by four से बड़ा, ये ओपन इधर हो गया। और x क्या नहीं हो सकता,
One minus one
one नहीं हो सकता है, तो वन कहीं यहाँ पे होगा, तो x की वैल्यू वन नहीं होनी है, sorry one minus one, minus one नहीं हो सकता।
minus दो
हाँ तो minus one somewhere here, minus one somewhere here होगा। और माइनस वन को छोड़ के कुछ भी हो सकता है, मतलब सारी वैल्यूज आ सकती है, बस x की वैल्यू वन नहीं होनी, माइनस वन नहीं होनी है। तो ये माइनस वन वाला पॉइंट हट जाएगा, ये ये पॉइंट हटा दीजिए ऐसा। तो अब बताओ इन तीनों में जो कॉमन रीजन है, कॉमन रीजन क्या मिलेगा? कॉमन रीजन इन तीनों,
minus five
तो x मिलेगा कहाँ से?
Minus five by four.
open bracket minus five
Five by four,
hmm,
three by two ऐसे, और माइनस माइनस।
three by two minus one.
हाँ बिल्कुल ये सही आंसर था तुम्हारा जिसने भी किया था। मुझे लगता है कि ये समझ में आ गया होगा कि लॉग कब Define होता है कब नहीं डिफाइन होता है।
हाँ sir.
क्या इतना क्लियर हो?
हाँ सर।
हाँ सर।
हम्म चलो थोड़ा और आगे बढ़ते हैं लॉग पे, है ना, इसको समझने की कोशिश करते हैं। क्या ये तीनों क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे? Can you solve these three questions? कैसे करेंगे? एक बता दूं क्या, एक अप्रोच बता दूं,
हाँ सर।
है ना? चलो एक बता देता हूं। जैसे पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट वन, कि log of twenty-seven to the base eighty-one की वैल्यू निकालनी है। तो मैं क्या करूंगा कि लेट से इसकी वैल्यू कुछ x हो गई है, क्या है x, तो मैं क्या बोलूंगा, लॉगरिथम को मैं चाहूं तो एक्सपोनेंशियल में कन्वर्ट कर सकता हूं।
Yes sir.
तो कैसे लिखा जाएगा बताओ? twenty-seven
Eighty one to the power x.
eighty-one to the power x हो जाएगा। अब इक्वेट कर देते हैं।
Equal to twenty seven.
हाँ तो
हाँ, तो थ्री की पावर में लाने का है।
three to power three is equal to, ये थ्री टू पावर फोर होता है, फोर की पावर x, तो ये कितना हो जाएगा थ्री टू पावर थ्री और three to power four x हो जाएगा। तो अब ये दोनों same,
Four x is equal to three आएगा।
four x equal to three, तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा
X equal to three upon four.
Four by
three
Three upon फोर।
हाँ।
हो जाएगा। तो पहले का आंसर तो हो गया इसमें, इसकी वैल्यू जो है, हमने इसकी वैल्यू क्या मानी थी x ना, तो इसकी वैल्यू
हम्म।
हाँ।
थ्री बाई फोर। समझ आया क्या?
हाँ।
सर वो दूसरा तो ऐसे ही हो जाएगा,
हाँ बताओ, इसकी वैल्यू बताओ।
दूसरा तो टू ही है।
टू आ जाएगी।
वेरी गुड, टू आ जाएगा, ये तो बहुत सिंपल।
टू
अच्छा इसको भी बता दो
और तीसरे का माइनस फाइव बाय टू आ जाएगा।
पक्का?
हाँ सर, करके देखा।
हाँ, करके देखो, करके देखो, सब सब लोगों से आ जाना चाहिए।
हाँ sir, minus five by two ही आ रहा है।
वेरी गुड, और लोगों से आया क्या? देखो क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे मैं इसको एक्सपोनेंशियल में कन्वर्ट कर दूँ। Let's say कि log, इसको क्या लिख सकते हैं, three to the power two into three to power half, और ये three to power minus one लिख सकते हैं ऐसा, और इसकी वैल्यू मैं लेट से कह दिया x है, तो ये क्या हो गया थ्री टू the power, देखो two plus five by two
Minus x is three to the power minus is equal to three to the power minus x,
x के ये ऐसा आ जाएगा, थ्री टू पावर
इसीलिए x is equal to minus five by
हाँ,
minus x हो जाएगा, तो five by two is equal to कितना हो गया माइनस एक्स, तो x का value minus five by two, ये आ रहा है, यही आ रहा है ना सबसे,
हाँ सर,
हम्म,
है।
यही सिचुएशन है, यही
ये आ रहा है
समझ गए सर।
समझ आ गया है ना। चलो थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। Some important formula, some important
formula
formula, ठीक है। अभी लॉगरिथम को मैंने, हम लोगों ने कैसे सॉल्व किया बताओ, एक्सपोनेंशियल में कन्वर्ट करके।
एक्सपोनेंशियल
देखो यहाँ पे लॉगरिथम के क्वेश्चन सॉल्व किए एक्सपोनेंशियल में कन्वर्ट करके, लेकिन कब तक एक्सपोनेंशियल में कन्वर्ट करते रहोगे समटाइम्स, तो इसीलिए फिर हम क्या करते हैं, कुछ फॉर्मूले ड्राइव कर लेते हैं एक्सपोनेंशियल के बिहाफ पे। तो पहला फॉर्मूला देखो ध्यान से, बताओ यदि मैं कहूं कि a की पावर जीरो कितना होता है,
वन।
वन।
वन होता है ना, पक्का? ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म है, तो यहाँ पे इसी का लॉगरिथमिक फॉर्म क्या हो जाएगा,
Log of one,
Log one
Log
log of one to the base a is zero.
to the base a
One to the base a is equal to
zero.
A
zero है। तो इसका क्या मतलब है कि वन पे लॉग की वैल्यू हमेशा कितनी होती है? जीरो होती है।
जीरो।
zero
जैसे कुछ एग्जाम्पल हम ले, ले लेते हैं कि log one to the base five बोले तो कितना आ जाएगा? ये जीरो लिख देंगे।
zero
अच्छा, log one to the base half करें तो ये कितना आ जाएगा?
zero
zero आएगा। अच्छा, यदि मैं कहूँ log one to the base minus five, ये कितना आएगा?
ये भी जीरो है, ये नहीं आएगा, ये
Zero ही आएगा सर,
जीरो आएगा पक्का?
वो ग्रेटर देन ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए ना वो बेस,
जीरो ही है। हाँ पर हाँ
क्या ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए?
Base
base,
base,
minus five.
अरे बेस में प्रॉब्लम हो रही है ना,
हाँ
हाँ base not defined.
तो ये not defined होगा, not define, not define. क्या ऐसा तो नहीं कि कभी भी ये हमेशा ये जीरो ही आएगा। तो ऑब्वियसली हमने इसको बेस में लिया है तो ये अंडरस्टूड होना चाहिए कि ये जो a है ये बेस की कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। बेस कंडीशंस फुलफिल,
मतलब वो पॉजिटिव है, मतलब greater than zero and not equal to one.
वो पहले तीन Condition ना,
हाँ मतलब यदि हमने ऐसा लिख दिया मतलब ये कंडीशन मान ली गई है कि ये फुलफिल हो गई कंडीशन।
वही कंडीशन ना, greater than zero and not equal to one.
हाँ
To one. हाँ
exactly exactly greater than zero होना चाहिए और not equal to one. तो क्या पहला फॉर्मूला समझ आ गया?
यस,
अच्छा, दूसरा फॉर्मूला देख लेते हैं। दूसरा फॉर्मूला समझते हैं कि a की पावर यदि वन रखें तो ये कितना आ जाएगा?
यही आ जाएगा।
A ही आएगा पक्का पक्का।
हाँ,
अच्छा, यदि मैं इसको लॉगरिथम में कन्वर्ट कर दूं तो कितना होगा?
पक्का।
क्या
log of a to the base a is one.
log of a to the base a is equal to one होता है।
A base A.
Log a to the base a is equal to one होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। जैसे मैं कुछ इसके एग्जाम्पल ले दूं, जैसे log five to the base five कितना हो गया?
One.
One.
One
फिर यदि मैं कहूँ log seven to the base seven कितना हो जाएगा?
One.
one,
One
यदि मैं कहूँ log half to the base half,
ये भी वन हो जाएगा,
ये भी वन होगा, वन ही होगा।
one
यदि मैं कहूँ log minus three to the base minus three,
ये not defined.
not
Not
ये नहीं
defined.
defined.
होगा।
not defined होगा। क्यों not defined? पहली बात तो नेगेटिव नंबर का log आता ही नहीं।
हाँ
log negative number का log आता है क्या?
नहीं,
नहीं।
नहीं आता है, तो इस तरह से हो जाएगा। तो दो फॉर्मूले हो गए। अच्छा, तीसरा फॉर्मूला देख लेते हैं, फॉर्मूला नंबर थ्री।
तीसरा फॉर्मूला देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा y is equal to a to the power x है, एक्सपोनेंशियल है, तो बताओ इसको लॉगरिथम में कैसे लिखेंगे, कैसे कन्वर्ट करेंगे, क्या लिखा जाएगा?
Log y to the base a.
Log y to the base a is equal to
A
to x.
x.
x, पक्का?
हम्म
हाँ।
Very good. अब मैं इसको फिर से रीअरेंज कर देता हूँ, y is equal to a to the power x जो है, ये देखो जो x है, ये जो x है और ये x same है ना,
हम्म।
हम्म
तो जो a की पावर x था यहाँ पे, इसकी जगह a की पावर x की जगह क्या ये लिख दूं, log y to the base a, और ये y के इक्वल है। तो यहां से क्या समझ में आ रहा है बताओ? यदि मैंने कहा a to the power log x to the base a, ये किसके इक्वल हो जाएगा बताओ? क्या ये x के इक्वल हो जाएगा?
हाँ sir.
Sir log x या log y?
Y होगा ना वो,
Y होगा।
A to
हाँ,
log y to the base
the
Y Y
A.
अरे x
Y होगा तब ये x बन जाएगा।
Sir वो एक्सपोनेंशियल में आपने जो लिखा है वो
Log a, log y to base a
नीचे है।
नीचे वाला ब्लू वाला।
होना चाहिए।
हाँ मतलब उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वेरिएबल बदल दिए क्या दिक्कत है?
अच्छा ओके।
नहीं सर, अपने ए के एक्सपोनेंशियल में लॉग y की जगह x लिख दिया।
नहीं, y की जगह x मैंने जानबूझ के लिखा हुआ, कुछ फर्क थोड़ी ना पड़ेगा। यदि यहाँ y है तो ये y आ रहा है, यहाँ पे x होता तो यहाँ x आता,
हाँ ओके।
ओके।
फर्क पड़ेगा क्या? जैसे <clears throat> यदि मैं कहूँ कि बताओ y to the power log seven to the base five, तो आप क्या कहोगे इसकी वैल्यू? इसकी वैल्यू कितना आएगा?
फाइव ही आएगी, सॉरी सेवन आएगा,
सेवन आएगा।
सेवन आएगा, सेवन आएगा।
सेवन आएगा,
अच्छा दूसरा दूसरा देखते हैं, thirteen to the power log thirteen to the base thirteen, बताओ अब ये कितना आएगा?
ये थर्टीन ही आएगा,
थर्टीन।
थर्टीन ही आएगा।
हम्म।
थर्टीन आएगा। देख लो ध्यान से, ये तो वैसे ही वन होता है और थर्टीन के पावर वन वैसे ही, और फॉर्मूले भी लगाओगे तो ये दोनों सेम है तो ये थर्टीन आ रहा है,
वन हो गया। हाँ हम्म
समझे? अच्छा और देख लेते हैं तीसरी सिचुएशन कि
बहुत कंफ्यूजिंग है।
अच्छा कंफ्यूजिंग कंफ्यूजिंग लग रहा है बच्चे, वैसे समझ आ रहा है नहीं समझ रहे?
हम्म। समझ।
समझ रहा है सर।
समझ आ रहा है।
समझ रहा है।
इंटरेस्ट आ रहा है नहीं आ रहा है? ये थ्री टू the power, यदि मैं कहूँ थ्री टू the power कुछ log minus thirteen to the base three, अब बताओ
Not not defined.
negative का लॉग नहीं होगा ना? हम्म।
अब बताओ, अब बताओ,
Not defined होगा।
Not defined दिया है।
Not defined.
क्योंकि log हमेशा पॉजिटिव नंबर का डिफाइन होता है।
पॉजिटिव।
तो क्या ये तीसरा फॉर्मूला समझ आया पक्का
यस।
है ना? तीसरा हो गया। चलो एक और formula, next fourth one, fourth formula देख लो फटाफट। अच्छा मैं कहूं कि y,
sir आप ऊपर स्क्रॉल कर सकते हैं, बस एक स्क्रीनशॉट ले। ठीक है सर।
अच्छा नेक्स्ट मैं लिखूं y is equal to कुछ a to the power x one लिख देता हूं, चलेगा? और ये y one है और y to, इसको ऐसे रहने दो, y is equal to a to the power m, ये y one हो गया, and y two is equal to a to the power n, ये चलेगा? देखो ध्यान से, या और आसान सा करें तो इसको x और y कर देते हैं, कुछ डिफरेंट। ये x हो गया, ये y हो गया, चलेगा? X equal to a की पावर m और y equal to a की पावर n है। अच्छा मैं एक काम करता हूँ, दोनों को प्रोडक्ट कर देता हूँ, तो x y कितना आएगा बताओ? दोनों का प्रोडक्ट कर दिया तो बताओ x y की वैल्यू कितनी
A to the power m plus n.
A raised to m plus n.
आएगी?
N हाँ,
A to power कितना आ जाएगा?
m plus n.
M plus n.
Plus n.
Into a की पावर n है, और इसको सिंप्लीफाई करोगे तो a की पावर m plus n, ये x y हो गया। अच्छा इसको मैं लॉगरिथमिक फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, लॉग के फॉर्म में लिखना चाहता हूँ, तो कैसा लिखा जाएगा?
Hmm.
Log of x y to the base a is
Log of xy to the base a equal
Log of x y to the base a is equal to
m plus n.
m a, m plus n.
m plus n, है ना? अच्छा बताओ, यदि यहाँ पे ध्यान से देखो, ये जो लिखा हुआ है x equal to a की पावर m लिखा है, और मैं चाहता हूं कि इसको एक लॉगरिथमिक फॉर्म में लिखूं, तो कितना आ जाएगा ये?
Hmm. Log of x to the base a is m.
Log of x to the base a equal to m.
Log of x to the base a is equal to m आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आएगा, n is equal to कितना हो जाएगा बताओ? क्या log y to the base a आएगा, और वो दोनों इधर ही अप्लाई कर देता है।
Log y to the base a. Hmm.
M की वैल्यू कितनी है? Log x to the base a plus n की वैल्यू कितनी है? Log y to the base a। तो क्या देखने को मिल रहा है बताओ, क्या ऑब्जर्व कर रहे हो, क्या फॉर्मूला बना है?
बताओ फॉर्मूला बताओ क्या मिला?
Uh,
ये
वो दोनों सेपरेट हो गए अंदर वाले।
log x y to the base a किसके इक्वल है? इसकी log
log
X to the
Log
to the base a plus log y to the base a.
base a plus log,
log y to the base, हाँ इस तरह से हो गया।
मतलब वो distribute होके हो गया।
लिखो जल्दी से फटाफट, इस फॉर्मूले को नोट करो, है ना। जैसे इसको यदि हमें देखना है, इसके कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे मुझे log fifteen देखना है तो fifteen to the base three है, तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, log three into five है ना, टू the base three,
हम्म
ठीक है। तो अब देखो ध्यान से क्या लिखेंगे, देखो स्प्लिट हो जाएगा ये,
हाँ sir.
देखो प्रोडक्ट ये x, तो ये क्या लिखा जाएगा बताओ,
Log log three to the base three
Log three three to the base three plus
to the base plus plus
plus log five to the base
log five to the base three.
three, ऐसे लिख सकते हैं। और ये भी याद है बताओ, log three to one plus log five to the base three, ऐसे लिखते जाएंगे।
one plus log five to the base three.
क्या ये समझ आ रहा है कि किस तरह से सिंप्लीफाई हो रहा है, है ना।
हम्म।
आगे बढ़े, नेक्स्ट फॉर्मूला, नेक्स्ट फॉर्मूला देखो, फॉर्मूला नंबर फाइव फाइव, वो इसी से ड्राइव कर लेते हैं, यही वाला सिचुएशन यही उठा लेते हैं यहाँ से, देखना ध्यान से। देखो x equal to ए की पावर m है और y equal to a की पावर n है। यदि मैं इसको x upon y कर दूं, डिवाइड कर दूं, इससे पहले क्या किया था हमने, मल्टीप्लाई किया था, अब मैं इसमें डिवाइड कर देता हूं, तो ये क्या होगा,
हाँ,
तो a raised to m minus n होगा।
m upon a raise to n, जिसको हम लिख सकते हैं a to power m minus, तो x upon y is equal to a to power m minus n है।
minus n to the power m minus n.
इसका मतलब यदि हम log में लिखना चाहें, इसी चीज को log में कन्वर्ट करना चाहें तो कैसे करेंगे,
Log of x by y to the base a is m minus n.
Base a.
x by y to the base a is equal to कितना हो जाएगा, m minus n। Log of x by y to the base a is equal to m minus n। और यही क्या होगा बताओ, m की वैल्यू तो हमें पता है, log x to the base a minus
हाँ,
Minus
log y to the base a।
तो बताओ फॉर्मूला क्या बना, क्या फॉर्मूला बना?
Log x upon y to the base
Divide करते वक्त वो वापस
Base a.
is equal to log
distribute होके minus होता है।
हाँ,
x to the base a minus log y to the base
Exactly, log x upon y to the base a is equal to log x to the base a minus
Log x to the base a.
a. Log y to
Log y to the base a.
y to the base a, इस तरह से बन जाएगा। समझ आया, क्लियर हुआ? जैसे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि यदि मैंने कहा log of log of three log of fifteen to the base fifteen by seven to the base three, इसको यदि हमें देखना है तो हम क्या लिखेंगे इसको?
Yes sir. Log of fifteen to the base three minus log
Log of fifteen to the base three minus log of seven to the base three. आप चाहें तो इसको और फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हैं। जैसे इसको अभी थोड़ी देर पहले लिखा था one plus log five to the base three minus log seven to the base three, इस तरह से लिख सकते हैं।
four हाँ, three into five.
क्या ये क्लियर हुआ?
हाँ सर।
ठीक है। अच्छा, इसका एक और फॉर्मूला है, जैसे ये है, इसी फॉर्मूले को ना थोड़ा एक्सटेंड कर सकते हैं। इसका एक्सटेंशन क्या हो सकता है, देखो इसका एक्सटेंशन बना सकते हैं। नेक्स्ट फॉर्मूला, फॉर्मूला नंबर आप इसको लिख सकते हो। ये कौन सा था? सिक्स, फिफ्थ, हाँ तो ये सिक्स्थ लिख सकते हो आप, फॉर्मूला नंबर सिक्स लिख सकते हो।
फिफ्थ था।
वो कैसे कि यदि मैं कहूँ कि log x into x x square to the base a है, तो क्या करोगे बताओ, क्या करोगे बताओ?
लॉग
इसको ऐसे लिख सकते हैं log x to the base a plus log x to the base a,
हाँ plus
Hmm.
हाँ
और ये कितना है बताओ इसमें, क्या log x to the base a आएगा,
twice log of to the base हाँ
है ना। इसमें थोड़ी थोड़ी एम्बिग्यूटी है इस रिजल्ट में, हम लोग थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे, will discuss little bit later, ठीक है। और वो एम्बिग्यूटी क्यों है? क्योंकि ये जो पावर है ये इवन पावर है, इसलिए बताता हूँ थोड़ी देर में। अच्छा, <clears throat> लेकिन इसी में एक चीज और कर दूं, मैं कहूँ log x to the power three है टू the base a, तो अब आप क्या करोगे, सेम सेम।
हाँ, वो तीन तीन टर्म्स आ जाएंगे फिर।
हाँ, तो ये क्या हो जाएगा, three log x to the base a आएगा कि नहीं आएगा? तो In general in general general क्या फॉर्मूला बनेगा बताओ?
हम्म।
Log x की power n to the base a किसके इक्वल हो जाएगा?
Log of a is equal to nx n
N log
N
log
n log
N
n log
log x
x to the base
x x to the base
a, exactly ये आ जाएगा n log x to the base a।
a.
लिखा फॉर्मूला लिख लीजिए इसमें, क्लियर हुआ
हम्म।
है ना? अब ये वाला कंसेप्ट देख लेते हैं, ये वाली सिचुएशन की आप सोच रहे हो कि सर आपने ऐसा क्यों बोला कि इसमें क्या एम्बिग्यूइटी है और कब ये प्रॉब्लम करता है। देखो ध्यान से, बेसिकली बताओ x की वैल्यू माइनस टू के लिए डिफाइन है कि नहीं है?
होगी। हाँ।
X की वैल्यू माइनस सेवन के लिए डिफाइन है, x की वैल्यू फाइव के लिए, इन सब के लिए डिफाइंड है। लेकिन यदि मैं इसको ऐसे लिख दूं two times log x to the base a, अब बताओ,
हाँ तो नहीं होगी, तो not defined आ जाएगा।
तो वो नॉन डिफाइंड हो जाएगा।
हाँ ये प्रॉब्लम इनके लिए not define हो जाएगा।
फिर not defined हो जाएगा।
तो समझ आया, ये इसमें डोमेन प्रॉब्लम हो रही है। तो बेसिकली जब इवन पावर होता है, जैसे ये टू है, टू क्या है, इवन नंबर है, इवन पावर है।
हम्म।
तो जब इवन पावर होता है तो उस समय हम क्या करते हैं, यहाँ पे x नहीं लिखते हैं, x की जगह ना हम लिख देते हैं एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ x।
Okay.
समझा? क्या लिख देंगे? Absolute Value.
Mod.
अब देखो जैसे ही एब्सोल्यूट वैल्यू लिखा तो अब इन तीनों के लिए डिफाइन हो गया, चेक करो।
हम्म।
अब ये फॉर्मूला बिल्कुल सही हो गया है ना।
हाँ सर।
लेकिन यदि ऑड हुआ, जैसे log log x to the base five है या यहाँ पे थ्री, तो अब इसमें इसको ऐसे ही लिख देंगे three times log x to the base five। इसमें नहीं देखेंगे क्योंकि ये ऑड पावर है, ऑड में हम मॉड नहीं लगाते क्योंकि ऑड पावर में ना नेगेटिव वैसे निकल के आ जाएगा, वैसे ये बोल रहा है कि x positive होगा। लेकिन इवन जब पावर होती है तो वहां पे ये प्रॉब्लम आती है इस तरह की। तो, तो क्या ये